नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल study 4 win में। और हम कंटिन्यू कर रहे हैं बाल मनोविज्ञान एवं शिक्षण शास्त्र से रिलेटेड एक सीरीज़ को, जिसमें हम अपने प्रश्न नंबर सत्तर तक यानी क्वेश्चन नंबर सेवनटीन तक सेवेंटी तक कंप्लीट कर चुके हैं। आज हमें स्टार्ट करना है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन से। सीरीज़ को हम कंटिन्यू करेंगे। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए अब बिना किसी देरी के फटाफट से हम अपनी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए क्वेश्चंस को करते हैं डिस्कस। तो आज की सीरीज़ का आपका पहला क्वेश्चन है, शिक्षा में प्रयोजनवाद की विचारधारा का प्रवर्तक कौन था? तो शिक्षा में प्रयोजनवाद की विचारधारा का प्रवर्तक जो थे वो थे विलियम जेम्स। अगर इससे आगे की वीडियो आपने ना देखे हों तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक आपको मिल जाएगा, आप वहां से देख लीजिए या फिर आप प्लेलिस्ट से जाकर भी इन वीडियोस को देख सकते हैं। बच्चों के लिए सबसे उत्तम शिक्षक वह है जो स्वयं बालक जैसा हो, यह किसका कथन है? तो यह कथन है मेंकेन का। शिक्षक आचार्य संहिता क्या है? तो शिक्षकों के मानक व्यवहारों की एक सूचक पुस्तिका जो होती है उसको हम शिक्षक आचार संहिता कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, शिक्षकों की योग्यताओं, प्रयासों और उनके व्यवहार का सही मूल्यांकन किसके द्वारा किया जा सकता है? तो शिक्षक की क्या योग्यता है, उसके क्या प्रयास हैं, उसके व्यवहार का सही मूल्यांकन क्या, ये सब किन चीज़ों से किया जाता है या कौन है ऐसा जो इन चीज़ों का मूल्यांकन कर सकता है? तो वो है उसके छात्र। यानी छात्र ही ये बता सकते हैं कि शिक्षक कितना योग्य है, कितना वो पढ़ाने के प्रति जागरूक है, कितना वो प्रयास कर रहा है, उसका व्यवहार कैसा है। इन सब बातों का मूल्यांकन एक छात्र ही बहुत ही आसानी से कर सकता है। छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न किसके द्वारा किया जा सकता है? तो छात्रों में जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण होता है वो तर्कसंगत विचारों के प्रस्तुतिकरण द्वारा किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक समायोजन का कठिन काल किसे कहा जाता है? तो पूर्व किशोरावस्था को जो लड़कियों और लड़कों दोनों के संदर्भ में है, यानी कि पूर्व किशोरावस्था जो आपका काल होता है, फिर वो ये उससे इफेक्ट नहीं है कि आप बॉयज़ की बात कर रहे हो या गर्ल्स की बात कर रहे हो, दोनों के लिए इक्वली है। पूर्व किशोरावस्था का जो समय होता है वो सामाजिक समायोजन के लिए सबसे कठिन काल कहा जाता है। जहाँ आपने किशोरावस्था को पढ़ा होगा वहाँ पर आपने इस चीज़ को बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। आगे बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। छात्रों का विश्वास प्राप्त करने हेतु शिक्षक को उनके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए? तो छात्रों का विश्वास प्राप्त करने के लिए शिक्षक को उनके साथ तो मित्रवत व्यवहार करना चाहिए, मित्र जैसा व्यवहार करना चाहिए, क्योंकि अगर आप अपने स्टूडेंट के साथ ज़्यादा स्ट्रिक्ट रहेंगे तो वो अपनी बातें, अपनी समस्याएं, अपनी कमजोरियों को आपसे शेयर नहीं करेगा, वो डरता रहेगा और फिर आप उसका उपचारात्मक जो शिक्षण होता है, उपचारात्मक शिक्षण कह लीजिए, या आप निदानात्मक शिक्षण कह लीजिए, इस तरीके से आप कुछ भी उसके लिए हेल्प नहीं कर पाएंगे अगर वो आपसे अपनी बातें शेयर नहीं करेगा। क्योंकि अगर आप खुद से समझने का प्रयास करेंगे तो हो सकता है कि काफ़ी समय लग जाए और उस समस्या को आप जान ही ना पाएँ जो एक्चुअल में है। तो इसलिए छात्रों का विश्वास यदि एक शिक्षक प्राप्त करना चाहता है तो उसके लिए ये ज़रूरी है कि वो अपने छात्रों से मित्र जैसा व्यवहार करे। बच्चों के बौद्धिक विकास के चार सुस्पष्ट स्तर किस विद्वान ने बताए हैं? तो वो बताए हैं जीन पियाजे ने। इन्होंने जो चार अवस्थाएं बताई हैं उन्हीं को यहाँ पर पूछा जा रहा है कि जो चार सुस्पष्ट स्तर बताए हैं वो किसने बताए हैं? जीन पियाजे ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभवों से प्राप्त होती है, यह अवस्था कौन सी है? तो यह है सात से बारह वर्ष तक की अवस्था। बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभवों और प्रत्ययों से होती है, यह कौन सी अवस्था है? ये सात से बारह वर्ष की अवस्था है। ठीक, नेक्स्ट है, गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन पद का प्रयोग किसके समान अर्थ में किया है? तो सृजनात्मक चिंतन जो होता है उसे हम कहते हैं अभिसारी चिंतन, क्योंकि ये चिंतन इस तरीके का होता है कि आप किसी एक चीज को कई तरीकों से सोच सकते हैं कि जो एक काम है वो कितनी तरीके से किया जा सकता है। मैंने इस पे वीडियो बनाया हुआ है अपसारी और अभिसारी चिंतन, वहाँ पे मैंने इसको समझाया भी है आपको कि किस तरीके से ये चीज़ें हैं। तो इसको हम कहते हैं सृजनात्मक चिंतन। आगे बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। बुद्धि का त्रिक बिंदु सिद्धांत किसने दिया? तो ये स्टर्नबर्ग ने दिया है और इन्होंने बुद्धि को तीन भागों में बांटा है, विश्लेषणात्मक बुद्धि, व्यवहारिक बुद्धि और सृजनात्मक बुद्धि। जीन पियाजे के अनुसार बुद्धि क्या है? तो जीन पियाजे के अनुसार बुद्धि वातावरण के साथ अनुकूलन करने की प्रक्रिया है। बुद्धि वातावरण के साथ अनुकूलन करने की प्रक्रिया है। अल्फ्रेड बिने के अनुसार बुद्धि के प्रकार बताइए। तो अल्फ्रेड बिने के अनुसार जो बुद्धि होती है वो आपकी चार शब्दों से मिलकर बनी होती है, ज्ञान, आविष्कार, निर्देश और आलोचना। ठीक, ये चार चीजें जो हैं वो बुद्धि में समाहित होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टर्मन के अनुसार बुद्धि की क्या परिभाषा है? तो टर्मन के अनुसार, टर्मन कहते हैं बुद्धि अमूर्त विचारों के बारे में सोचने की योग्यता है। बुद्धि क्या है? बुद्धि अमूर्त विचारों के बारे में सोचने की योग्यता है। मैंने बुद्धि की परिभाषाओं को याद करने की एक ट्रिक बनाई है, उसका एक वीडियो आपको अवेलेबल है study 4 win की प्लेलिस्ट में चाहिए। आपको बुद्धि की परिभाषाओं को याद करने की ट्रिक बहुत अच्छी ट्रिक है, आपको बहुत आसानी से सारी बुद्धि की परिभाषाएं उसमें याद कराने का मैंने एक छोटा सा प्रयास किया है। उम्मीद करती हूँ वो प्रयास आपको पसंद आएगा, इसलिए प्लीज़ आप उस वीडियो को जाकर एक बार ज़रूर देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टर्न के अनुसार बुद्धि की परिभाषा क्या है? तो स्टर्न के अनुसार बुद्धि की परिभाषा है, बुद्धि एक सामान्य योग्यता है जिसके द्वारा व्यक्ति नई परिस्थितियों के साथ समायोजन करता है। ठीक है, तो यानी इसके अनुसार क्या है, स्टर्न के अनुसार बुद्धि एक सामान्य योग्यता है जिसके द्वारा व्यक्ति नई परिस्थितियों के साथ समायोजन करता है। अगला क्वेश्चन है, बकिंघम के अनुसार बुद्धि की क्या परिभाषा है? तो बकिंघम के अनुसार सीखने की शक्ति ही बुद्धि है। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। वेस्लर के अनुसार बुद्धि की क्या परिभाषा है? तो वेस्लर के अनुसार किसी कार्य को करने की, बुद्धि क्या है, किसी कार्य को करने की, तार्किक चिंतन करने की, वातावरण के साथ समायोजन करने की सामूहिक योग्यता होती है। इन्होंने बुद्धि को बताया है किसी कार्य को करने की, तार्किक चिंतन करने की और वातावरण के साथ समायोजन करने की सामूहिक योग्यता जो है वो बुद्धि है। बुद्धि कितने प्रकार की होती है? तो बुद्धि आपकी तीन प्रकार की होती है, अमूर्त बुद्धि, मूर्त यानी यांत्रिक बुद्धि और सामाजिक बुद्धि। इसका भी वीडियो अवेलेबल है, आप इसका डिटेल वीडियो अगर देखना चाहते हैं तो आप जाकर इसका पूरा डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यांत्रिक बुद्धि या स्थूल बुद्धि किसे कहा जाता है? तो यांत्रिक बुद्धि यानी मैकेनिकल जो आपकी बुद्धि होती है, मैकेनिकल इंटेलिजेंस, तो उसमें किसमें आ जाएगी? ये आपकी मूर्त बुद्धि के अंतर्गत आ जाएगी। इसको ही हम स्थूल बुद्धि भी कहते हैं। कई बार एक ही चीज़ के जो विभिन्न नाम होते हैं उन्हें विभिन्न नामों से आपसे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं और आप कंफ्यूज हो जाते हैं। इसलिए आप ज़रूर ये चीज़ याद रखें कि एक चीज़ के अगर कई नाम हैं तो उन नामों के बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि अगर मूर्त बुद्धि है तो उसको यांत्रिक बुद्धि भी कहा जाता है, उसको स्थूल बुद्धि भी कहा जाता है और उसको मैकेनिकल इंटेलिजेंस भी कहा जाता है। तो ये चीज़ें आप प्लीज़ याद रखते हुए चलें आगे ताकि आपको दिक्कत ना हो, आप क्वेश्चन को पहचान सकें। नेक्स्ट है, स्पीयरमैन के अनुसार बुद्धि की क्या परिभाषा है? तो स्पीयरमैन के अनुसार बुद्धि तार्किक चिंतन करने की योग्यता है। बुद्धि क्या है? बुद्धि तार्किक चिंतन करने की योग्यता है। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है? अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान शब्द का प्रयोग करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो मनोविज्ञान शब्द का प्रयोग करने वाला पहला व्यक्ति आपका रूडोल्फ गोल्काय थे, ठीक। और इन्होंने कब इस शब्द का प्रयोग पहली बार किया? इन्होंने किया 1590 ईस्वी में। ये जरूर आप याद रखिएगा, इस सन कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक अंतःक्रिया किसे कहते हैं? सामाजिक अंतःक्रिया क्या होती है? दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य होने वाले परस्पर संबंध और क्रियाएं सामाजिक अंतःक्रियाएं कहलाती हैं। जैसे एक दूसरे का सहयोग करना, एक दूसरे के प्रति सहानुभूति यानी सिंपैथी रखना, त्याग, बलिदान, ये सारी चीजें आपकी इसमें आती हैं। प्राचीन काल में मनोविज्ञान को क्या माना गया था, उसका क्या अर्थ था? उसे कहते थे आत्मा का विज्ञान। मनोविज्ञान आत्मा का विज्ञान किसने कहा? तो मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान अरस्तु ने कहा। और आज की सीरीज का आपका लास्ट क्वेश्चन है, सत्रहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को क्या कहा जाता था? तो सत्रहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को मन या मस्तिष्क का विज्ञान कहा जाता था। और मन या मस्तिष्क का विज्ञान किसने कहा था? ये कहा था पंपोनाजी ने।
इस पर भी वीडियो अवेलेबल है, आप लोग जा सक, जाकर देख सकते हैं। बिकॉज़ क्योंकि ये सारे जितने भी क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर लिए हुए हैं, इन सब पे मैं डिस्क्रिप्टिव वीडियो बना चुकी हूँ। आपको कहीं किसी भी चीज़ की डिटेल में अगर प्रॉब्लम आती है, आप प्लीज़ जाइए प्लेलिस्ट सर्च कीजिए, आपको सारी डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक्स मिल जाएंगी, सारी प्लेलिस्ट में आपको उसकी डिटेल्स मिल जाएंगी। आप जाइए, आपको किसी भी टॉपिक में कहीं भी कोई भी दिक्कत है तो आप जाकर सर्च करके वो वीडियो देख सकते हैं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आप हमारे स्पेशल ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे स्पेशल नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 9496369356। इस नंबर पे आप कांटेक्ट करके हमारे जो स्पेशल नोट्स हैं उसे प्राप्त कर सकते हैं, हमारे स्पेशल ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप मुझे किसी भी सोशल साइट पे फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर, फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पे। तो please guys follow me. Thank you. इस वीडियो में इतना ही, मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में एक और अच्छे से टॉपिक के साथ करूँगी इस सीरीज़ को कंटिन्यू। तब तक के लिए नमस्कार।